हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel में जिसका नाम है Anu,s creativity and vlogs। तो फ्रेंड्स, आज के ब्लॉग में स्टार्ट कर रही हूँ अभी से, और अभी का टाइम हो रहा है इवनिंग का टाइम। मैं ज़्यादातर ब्लॉग अपने इवनिंग में ही शूट करती हूँ, इवनिंग में ही बनाती हूँ और आप लोगों से बातें भी इवनिंग में ही करती हूँ। और अभी मेरे बच्चे जाने वाले थे ट्यूशन, तो मैंने सोचा पहले दो मिनट आप लोगों से बातें कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ अपना इवनिंग का रूटीन की इवनिंग में सोने से पहले हम लोगों को हर रोज़ एक काम करना होता है। कुछ लोगों के मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि दी आपका बेड कैसा है, आपका इतना बड़ा बेड है क्या, इतना बड़ा आ, मतलब दीवा मतलब बेड है, किस तरह से बनवाया आपने, क्या है। तो मैं उन लोगों को बताना चाहती थी कि एक्चुअली मेरा बेड जो था पुराना शादी वाला ही बेड था मेरा, और शादी वाला जो बेड था उसको मैंने जब मैंने घर में काम करवाया था यहाँ पर, तो फर्नीचर का जब काम हुआ था थोड़ा बहुत, तब मैंने उसमें थोड़ा सा काम कराया था। जो उसका पीछे का सिरियाना था उसको मैंने निकलवा दिया था और उसकी जगह नया सिरियाना लगवाया था। जैसे कि आप देख रहे हो, पहले जो चलते थे वो अलग तरह के चलते थे और अभी मैंने इसको चेंज करा लिया था। तो जब मैंने उसको चेंज कराया था और तभी मैंने उसकी माइका वगैरह भी चेंज करा ली थी बेड की। और उसके साथ में मैंने एक दीवान बनवाया था, जो कि आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे बहुत ज़्यादा, तो वो दीवान मैंने बनवाया था खुद से। दो फुट उसकी चौड़ाई है और चार मतलब छः फुट उसकी लंबाई है, और वो दीवान बिल्कुल बेड के साइज़ का ही मैंने बनवाया था एक्चुअली, बिल्कुल बेड के साइज़ का ही, जिससे कि रात को सोने से पहले मैं उसे सरका सकूँ और हटा सकूँ। तो ऐसा है मेरा बेड। तो मैं आपको आगे शो करूँगी, देख लेना आप लोग। तो उसे बेड को मैं रोज़ हटा भी सकती हूँ और लगा भी सकती हूँ। और उसके नीचे ना मैंने छोटी छोटी सी गिट्टक लगवाई हैं बेड के नीचे, जिससे उसे आराम से खिसकाया जा सके और लगाया जा सके। और इसी तरह से मेरे बेड के अंदर भी, मतलब बेड के नीचे भी छोटी छोटी सी गिट्टक लगी हुई है प्लास्टिक की, और जिससे मैं पूरा अपना भरा हुआ बेड पूरा ही खिसका लेती हूँ अपने आप ही, बिना किसी हेल्प के, बिना किसी आ, मुश्किल के, मतलब परेशानी भी नहीं होती बहुत ज़्यादा, और मैं खिसका लेती हूँ बेड को। आपने देखा होगा सनी बेड के पीछे इतना सारा सामान फेंकता है डेली, और इतना सारा सामान मुझे डेली निकालना भी होता है वहाँ से, तो बेड को खिसकाना भी पड़ता है कई बार। तो उसके लिए ऐसा पॉसिबल नहीं कि मैं बेड को रोज़ खोलूँ और रोज़ उसे बांध बंद करूँ तब उसके पीछे से सामान निकालूँ, ऐसा नहीं है। मेरा बेड पूरा कसा हुआ है, मतलब पूरा बेड एक जगह जुड़ा हुआ है एक साथ, और उसके बाद मैं निकालती हूँ और मतलब खिसका लेती हूँ उसको और लगा देती हूँ ऐसे ही। तो ये तो था मेरा बेड की बातें, और आगे आप लोग शौक, आगे मैं आप लोगों को दिखा दूँगी कि किस तरह से बनवाया हुआ है, मतलब कैसा है मेरा बेड। और सोने से पहले हम लोग रोज़ ये काम करते हैं। और और साथ में शेयर करूँगी मैं कल है मकर सक्रांति तो ये मेरा ब्लॉग मकर सक्रांति के दिन ही जाएगा कल। तो बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ लड्डू। जी हाँ बाजरे के लड्डू। बाजरे को पहले गाँवों में क्या होता था कि बाजरे को कूट कर पीस कर उसका आटा बनाया जाता था, उसके बाद उसका कुछ यूज़ किया जाता था। कुछ लोग बाजरे की खिचड़ी बनाते थे, कुछ लोग उसके लड्डू बनाते थे बाजरे के। तो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बाजरे के लड्डू। तो बाजरे के लड्डू बाजरे के आटे से ही, जो बाजरे का आटा बाज़ार में मार्केट में मिल जाता है तो उसी से ही बनाऊँगी और गुड़ से बनाऊँगी। तो वही मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं बना रही थी कपड़ों की तह। बच्चे गए हुए थे ट्यूशन, तो इवनिंग का ये मेरा डेली का ही है, क्योंकि मैं डेली ही कपड़े वॉश करती हूँ और डेली ही कपड़ों की तह फोल्ड करनी होती है। कई बार ऐसा होता है कि कपड़े फोल्ड नहीं हो पाते हैं तो इकट्ठे वो सोफ़ा, सोफ़े पे पड़े रहते हैं और कई दिन इकट्ठे पड़े हो जा, हो जाते हैं, तभी उनको फ़ोल्ड करती हूँ। बट ये एक दिन के ही कपड़े थे मेरे फ़ोल्ड किए हुए, क्योंकि वही ना, सर्दियों में सभी के कपड़े होते हैं, कई कई कपड़े एक दिन एक एक बंदा पहनता है तो तीन तीन चार चार कपड़े एक एक जने के हो जाते हैं और बच्चा छोटा है तो साथ में दोनों के बहुत सारे कपड़े इकट्ठे हो जाते हैं। तो बस वही है, कपड़े फोल्ड कर रही थी इधर और इधर सनी सारा दिन मेरे पास ही लगा रहता है, तो वो लग रहा है मेरे साथ मस्ती करने। वो बार बार टीवी टीवी के पास जाता है और टीवी देखता है खड़े होकर दीवान पर, तो वही है, उसको टीवी देखना होता है लेकिन वहीं पास में ही खड़े होकर देखता है। जब भी उसे पोएम देखनी होती है वो दूर से पोएम नहीं देखता है। उसको लगता है कि मैं इसे पकड़ लूँगा, जो भी कार्टून्स वगैरह उसमें आते हैं ना, तो उसको लगता है कि मैं पकड़ लूँगा। और यहाँ पे मैं कपड़े सारे फोल्ड करके रख दूँगी अभी, क्योंकि वही ना, बच्चे जब ट्यूशन में जाते हैं तभी फ्री हो पाती हूँ थोड़ी देर के लिए, अदरवाइज़ पूरा दिन घर में टीवी चलता रहता है और पूरा दिन ही बच्चे लगे रहते हैं, और जिसकी वजह से मुझे भी टाइम नहीं मिल पाता है। इधर सनी लेकर आया था मोबाइल कि मम्मा मेरा फ़ोन चला दो, मेरा फ़ोन चला दो, और ये उसका काम है कि वो मुझे एक मिनट भी अकेला नहीं छोड़ता है। आगे आप लोग देख लोगे ये तो चीज़ें, क्योंकि वो बिल्कुल भी मुझे अकेला छोड़ता ही नहीं है, उसका हमेशा का ही है। और अभी मैं कपड़े सारे ही फोल्ड करके रख दूँगी, और कपड़े इतने सारे हो जाते हैं ना तो कपड़ों को फोल्ड करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। और इधर देखिए बीच बीच में ना ये ऐसे ही करता रहता है मेरे साथ में। अभी टॉर्च लेकर आ गया है कि मम्मा टॉर्च जला दो, और कभी फ़ोन लेके आ जाएगा कि मम्मा फ़ोन चला दो, कभी कुछ कभी कुछ उसका लगा रहता है, और वो अकेले बिल्कुल भी नहीं रहता है। और इधर मैंने सारी सनी की पजामियाँ इसी बैग में और भर के रख देनी है, क्योंकि इसकी एक पजामियों की एक अलग प्रॉपर जगह बनाई हुई है मैंने, यही बैग, तो इसी बैग के अंदर इसकी मैं सारी पजामियाँ रख देती हूँ करके फ़ोल्ड। और ये वाली पजामी मैं रख दूँगी अलग, क्योंकि पजामी थोड़ा मोटी है तो सेट के साथ ही है इसके।
तो
और इधर देख लीजिए आप लोग भी मेरा ये दीवान, और ये दीवान मैंने बनवाया था जब मैंने काम करवाया था अपने बेडरूम में। तो इस बेड की चौड़ाई है दो फुट और लंबाई है छः फुट। और इस पर मैंने बेडशीट उतार दी थी क्योंकि बेडशीट मुझे वॉश करनी थी इसी वजह से। तो अभी बेडशीट मैंने इस पर नहीं डाली हुई थी तो बेडशीट अभी बिछाऊँगी मैं। तो इसकी लंबाई छः फुट है और चौड़ाई दो फुट है और इसकी जो हाइट है मतलब ऊंचाई है वो बेड के बराबर है, जितने मेरे बेड की हाइट है उतनी ही इसकी हाइट है। और ये बेड मैंने स्पेशली बनवाया था अपने बेड के साइज़ का ही, क्योंकि मुझे दिक्कत होती थी सोने में, क्योंकि अभी तीन बच्चे हैं और दो हम लोग पांच लोग हैं सोने वाले, तो बेड छोट, बेड कम रह जाता था हम लोगों के लिए। तो ये है मेरा बेड और ये मेरा पुराना ही बेड था, ये कोई मेरा मतलब न्यू बेड नहीं बनवाया था, पुराना ही बेड था शादी वाला, और अब से तेरह साल पुराना बेड है ये लगभग। और इसका जो सिरियाना था वो मैंने चेंज कराया था और माइका मैंने इसकी चेंज कराई थी, बाकी सब कुछ वही है पुराना वाला। और ये बेड के आसपास का एरिया मैं कवर करके रखती हूँ रूम में। यहाँ पर ये मोटू पतलू की एक मैट बिछाई हुई है और यहाँ पर एक आ, मैं आ, ये गद्दा है, ये फोल्डेबल मैट है मेरे पास, मतलब मैट्रेस, तो इसको मैं बिछा के रखती हूँ हमेशा रूम में, जिसकी वजह से सनी गिरे बेड के आसपास तो चोट ना लगे उसे। और सर्दी है तो सर्दियों में नीचे ज़मीन खुली भी ना रख छोड़ती जाती है, छोड़ी जाती है बिल्कुल भी, क्योंकि बच्चा है छोटा तो नंगे पैर भी घूमता है, कभी शूज़ पहनता है कभी नहीं पहनता है। तो अभी रात का टाइम होने वाला है, बच्चे ट्यूशन से आने वाले थे, तो मैंने सोचा उस उनके आने से पहले ही मैं बेड को मिला देती हूँ, जॉइंट कर देती हूँ। तो और ये काम हम लोग हर रोज़ करते हैं, मतलब रोज़ का काम है ये मेरा। और बेड में खिसकाती हूँ रोज़ और रोज़ ही इस तरह से इसको लगाती हूँ साथ में, जिससे हमारा बेड ये डबल बेड से मतलब थोड़ा सा बड़ा बन जाता है और हम लोग आराम से सो पाते हैं। तो ये काम मैं रोज़ इसलिए करती हूँ सोने से पहले। और बेड दीवान को मॉर्निंग में मुझे हटाना पड़ता है क्योंकि इसके पीछे जो अलमीरा आ रही है ना, तो वो अलमीरा नहीं खुल पाती है अगर मैं ये बेड दीवान के साथ ही मिलाकर रखती हूँ तो, इसी वजह से। और मेरा पूरा ही बेड मतलब खिसका लेती हूँ मैं इसी तरह से, पूरा बेड ये वाला बड़ा वाला बेड भी खिसका लेती हूँ क्योंकि इसके नीचे छोटी छोटी गिट्टक लगी हुई है बेड के नीचे, और जिसकी वजह से मैं पूरा बेड खिसका लेती हूँ। और साइड में मैं ये बिछा दूँगी इसके ये वाली मैट्रेस। तो ये मैट्रेस फोल्डेबल है और अगर आप ये परचेज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बाकी ये ऑनलाइन मिल जाता है। मैंने तो ये लोकल मार्केट से ही ख़रीदा था। और इधर मैंने डाल दी है ये वाली मोटू पतलू वाली मैट फोल्ड करके। और ये है मॉर्निंग का टाइम, तो मॉर्निंग में मैंने बनाई थी भिंडी, तो यहाँ पर मैं भिंडी कर रही थी क्लीन। तो यहाँ पर सनी लग रहा था अपनी मस्ती करने, मतलब उसने उठा ली थी एक भिंडी। और ये काम उसके हमेशा के हैं कि वो मैं कोई काम करने चलूँ और वो पीछे पीछे ना आए, ऐसा हो नहीं सकता। और इधर मैं सनी को कर रही थी रेडी।
क्योंकि सनी नहा कर आया था, उसके बाबा ने उसे नहला दिया था तो वो आया था नहा कर तो मैं उसको तैयार कर रही थी। अभी तक मैं नहाई नहीं थी और क्योंकि मॉर्निंग का टाइम है तो मॉर्निंग में मैं सारा काम निपटाने के बाद ही नहाती हूँ। जब सारा काम निपट जाता है उसके बाद ही। तो अभी मैं इसको नहला, इसको कर दूँगी रेडी और उसके बाद बनाऊँगी नाश्ता। नाश्ते में मैंने बनाए थे परांठे और साथ में बनाई थी भिंडी। और उधर मैं कर रही थी गर्म पानी अपना पीने के लिए, क्योंकि गर्म पानी पीना बताया था मैंने आपको कि गर्म पानी पीने से क्या फ़ायदे होते हैं। और इधर देखिए सनी सनी को साथ में लगना ही होता है मेरे साथ साथ। और ये देखिए मुझसे चिपट रहा है पीछे से कि मम्मा मुझे गोद में ले लो, सारा काम छोड़ो, आप मुझे गोद में उठा लो। तो यही काम उसका लगा रहता है। और वो इसी तरह से चिपका रहेगा मेरे साथ जब तक मैं यहाँ पर खड़ी रहूँगी किचन में। कोई भी काम करूँ तो किचन में उसे लगना ही होता है साथ में मेरे। इसीलिए मैं बच्चे आ जाते हैं, उसके बाद ही काम में लगती हूँ। और अभी मैं बना रही थी गुड़ के लड्डू, मकर सक्रांति आने वाली है तो गुड़ के लड्डू बना रही थी बाजरे वाले। तो उसके लिए मैंने लिया है गोंद, गुड़, बाजरे का आटा और ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पर मैंने गैस पे रख दी है कढ़ाई और उसमें डाल दिया है घी। और उसके बाद मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स भून लूँगी सारे। तो मैंने थोड़ा सा ही घी डाला था इसमें ड्राई फ्रूट्स को भूनने के लिए, क्योंकि हमें ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं थी यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स को भूनने के लिए। तो इसीलिए तो अभी मैं ड्राई फ्रूट्स भून लूँगी सारे अच्छे से मंदी मंदी गैस करके। और उसके बाद इन्हें निकाल दूँगी कढ़ाई से। और अभी मैंने दोबारा से घी डाला है इसके अंदर काफ़ी सारा। तो ये जो गोंद है मुझे ये तल के रखना है कढ़ाई में, जो घी डाला था उसमें। तो ये सारा गोंद मैं तल लूँगी। तो गोंद हमारा अच्छे से तलना चाहिए तभी उसका टेस्ट आता है, अदरवाइज़ उसका टेस्ट नहीं आता है। तो यहाँ पर मैं सारा गोंद तल लूँगी। तो इसमें से कुछ गोंद तो मैं डालूँगी लड्डू में और कुछ गोंद मैं उठा कर रख दूँगी अलग। क्योंकि मैं, मुझे ना दूध में डालकर गोंद खाना बहुत अच्छा लगता है तो रात को जो दूध बनाती हूँ ना तो उसमें डाल दूँ थोड़ी देर के लिए दूध में तो इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है और फ़ायदा भी करता है ये बहुत ज़्यादा, मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। तो अभी जो बाकी का घी बचा था उसमें मैं भून लूँगी ये बाजरे का आटा। तो बाजरे का आटे को भूनने के बाद इसमें मतलब बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगती है, तब तक इसे भूनना है बाजरे का और कलर भी इसका चेंज हो जाता है बाजरे का आटे का। तो हम बाजरे का आटे के लड्डू इसलिए बना रहे थे क्योंकि मकर संक्रांति में बाजरा बहुत ज़्यादा यूज होता है मतलब बाजरे का ही, ही मकर संक्रांति पे माना जाता है, त्यौहार मनाया जाता है। तो अभी हमारा आटा भुन चुका है, ये देखिए घी भी छोड़ दिया है इसने। तो अभी मैं निकाल लूँगी इसको कढ़ाई के अंदर।
और इसमें जो ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिया था, इसमें लिया था मैंने तिल लिए थे, काजू, बादाम और थोड़ी सी खरबूजे की मींग। बट ड्राई फ्रूट्स में मैंने यही लिया था और तिल इसलिए लेते क्योंकि मकर मकर संक्रांति पर तिल बहुत ज़्यादा स्पेशल होता है। और अभी मैं गुड़ का बनाऊँगी चाशनी तो गुड़ में डालकर मैंने डाल दिया इसके अंदर पानी और चाशनी हमारी बन जाएगी। तो इधर देखिए ड्राई फ्रूट्स के अंदर मैंने सारा जो आटा मैंने भूना था वो मैंने मिला लिया है और अभी मेरी बन गई है गुड़ की चाशनी। तो अभी मैं गुड़ की चाशनी भी इसके अंदर ऐड कर दूँगी। तो गुड़ की चाशनी मैंने थोड़ी गाढ़ी ही बनाई है मतलब पतली नहीं बनाई है बहुत ज़्यादा। तो अभी मैं इसको ऐड कर दूँगी, लड्डू में मिला दूँगी, मिक्स कर दूँगी अच्छे से। तो ये देख सकते हो आप। तो अभी इनको मैं हाथ से मिलाऊँगी, हाथ से मिक्स करूँगी और यहाँ पर मैं हाथ से मिलाने, मिक्स करने बैठ गई हूँ। तो इधर सनी देख लीजिए मस्ती उसकी, वो प्लेट में रख रहा है पैर और मैं उसको बोल रही हूँ कि मैं थप्पड़ मारूँगी तेरे को। तो वो जाकर कमरे में अंदर गया और उसे गुस्सा हो गया मतलब उसको लग रहा है कि मुझे पीछे पीछे कोई मनाने के लिए आएगा और जब कोई उसके पीछे पीछे मनाने के लिए नहीं गया तो वो वापस आ गया अंदर से शैतानी करने के लिए कि मैं आ गया वापस, कोई नहीं आया मुझे मनाने। उसको गुस्सा करना बहुत अच्छे से आता है। उसे समझ में आता है कि कोई मुझे मार रहा है, कोई मुझे डांट रहा है तो मैं गुस्सा हो जाऊँ और अभी लड्डू उठाने लगा है वो। तो यही है, सारा दिन बस ये मेरे पास ही रहता है, इसीलिए मुझे वीडियो बनाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है क्योंकि सारा दिन मेरे से ही चिपका रहता है, कहीं जाता नहीं, कहीं आता नहीं, पूरा दिन मेरे पास ही रहता है घर में। तो इसी वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है मुझे वीडियो शूट करने में। तो आप लोग भी देख लीजिए। तो ये लड्डू आप लोग ज़रूर बनाइएगा, बहुत हेल्दी है और बहुत टेस्टी भी। तो लड्डू हमारे रेडी हो चुके हैं, ये देख लीजिए आप लोग भी। तो अभी हम खाएँगे लड्डू, मकर संक्रांति कुछ रख दूँगी मैं पूजा के लिए और कुछ खाएँगे हम लोग लड्डू। तो अगर लड्डू की रेसिपी ये पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ और अच्छे लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा।
और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा मेरे चैनल को। और सब्सक्राइब कीजिएगा विद बेल बटन, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।